नमस्कार मित्रो देशे ट्यूशन्स में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 10 स्टैंडर्ड महाराष्टा बोट निव सेलबस जोग्राफी का 85 चाप्टर जिसका नाम है इकोनोमी आंड ओक्यूबेशन्स यह उसका दूसरा वीडियो है आगे बढ़ने से पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट कीजिए मेरे चानल को सब्स्राइब कीजिए बेल आइकन को तो उनकी भी लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है वो आप देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं फिशिंग आंसर दे क्वेस्टन्स ऑन बेसिस ऑफ फिगर 8.3 यह जो मैप है उसके आधर पर क्वेस्टन्स पूछे गया है उनके आंसर्स देने इसे क्वेस्टन कोस्ट ऑफ ब्राजिल यहां पर फिशिंग क्यों गौंसेंट्रेटर्टेड है यह पूछा गया है तो देखिए यहां पर दो फ्लोस दिखाए ते रहें यह एक यहां पर लिखाए ओशियन करंट्स ओशियन करंट्स यानि समुद्र में ओशियन्स में जो अलग-अलग reasons होते हैं, तो वह current से दिखाए गए है, यह रेड कलर का वह है warm water current, यानि गुन-गुने पानी वाला, गरम पानी वाला current, और यह blue कलर का वह है cold water current, देखे यहाँ पर जो है, नौर्थ में, नौर्थ ब्राजील से यहाँ से equator जाता है, यह आपको पता है, हमने दे जमीन का हो या पानी का हो तो यहाँ पर पानी का टेमपरेचर जादा होता है ठीक है और नीचे यहाँ पर समझे यहाँ पर साउथ पोल है तो यहाँ पर आइस होता है बर्फ होता है पूरा और नौर्थ से इक्वेटर के पास से जो है गरम पानी का फ्लो यहाँ पर आता है औ एसे फिश होते हैं, जो जो वाउंग वार्म वाटर में रह सकते हैं और यहां पर नीचे जो फिश होते हैं वो केवल कोड वाटर में रहने लायक होते हैं यानि उनका अडाप्टेस्शन वैसा हुआ होता है लेकिन देखिए यहां पर क्या हो रहा है इस रिजन में South Eastern Coast of Brazil में क्या हो रहा है यहां पर दोनों waters mix हो रहे हैं South से cold water current और North से warm water current इसके करण यहां पर दोनों तरह के fish जो है बहुत अधिक मात्रा में abundance में पाए जाते हैं तो इसके कारण यहां पर fishing जो है काफी की जा सकती है ठीक है तो यह कारण है आगे inland fishing is not developed in Brazil though there is a large number of rivers in Brazil can you think of a reason inland fishing क्यों develop नहीं हुई देखिए आपने देखा है कि जो cities है Brazil में वो mainly coastal regions में है तो यह inland Brazil है यहां पर नदिया तो है बहुत सारी लेकिन यहां पर पूरा जंगल है यहां पर human ही नहीं रहते तो यहां पर fishing करने कौन जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं Let us recall Name the warm and cold ocean currents near Brazilian coast तो यह जो current warm water current और cold ocean current इनके नाम पुछ है तो warm current जो है उसका नाम है Brazilian current इसका नाम है Brazilian current और जो cold ocean current है उसका नाम है Falkland current यह आपको आगे पता चलेगा Do you know the United States dollar is used during international transactions at the international level देखे जब दो देशों में व्यापार होता है कि किसी भी दो देशों में देखे अमेरिका super power है आजका तो जब कि अंतराश्ट्रिय व्यापार जब होता है किसी भी दो देशों के बीच में जब व्यापार होता है तो वह हमेशा United States के dollar currency में किया जाता है dollar में किया जाता है तो उसका जो code है USD है USD और उसका symbol है यह is the symbol of this currency Brazilian real उसका code है BRL is the currency of Brazil यह रियाल नाम की जो है ब्राजिल के currency का नाम है और उसका symbol है R और dollar is the symbol of this currency यह हमारे भारतिये रुपे की symbol है देखे यह यह देवनागरी र और English R अलफाबेट से बना हुआ है combination से ठीक है तो यह जो है is the symbol of Indian currency हमारे जो currency है उसका जो code है वो है INR इंडियन रुपी आ एन र तो 1 American dollar is equal to approximately 3.1297 Brazilian real है और 1 US dollar जो है 64.153 Indian rupees है तो यह जो है rate जो है जब यह book प्रिंट किया था तब का rate है अभी जो Indian rupee का rate है वन US dollar के लिए वो है approximately 75 rupees अगर आपको आज का current rate देखना है तो आप Google पर जाका USD to INR एसा टाइप कर सकते है और देख सकते हैं और क्योंकि note है यहां पर दी होई इस rates of currency are always changing यह हमेशा बदलते होई रहते हैं Geographical explanation Brazil has a sea coast of around 7400 km and excellent fishing grounds of the South Atlantic coast देखिये South Atlantic coast के पास जो है ब्राजील में मैंने जैसे की reason बताया आपको दोनों water currents वहां पर मिक्स होते हैं इसके current वहां पर fishing grounds बहुत अच्छे है और ब्राजील को भी sea coast बहुत मिला है 7400 km का The meeting of the warm Brazilian current and the cold Fockeland current of the coast of the Southeast Brazil makes it a good fishing ground यहां पर दोनों temperature के waters होते हैं इसके कारण यह वहां पर दोनों fish available होते हैं abundance Traditionally fishing has been carried on by small groups of individual fishermen using primitive techniques and equipment तो यहां पर fishing individual fishermen वारा किया जाता है बड़े बड़े companies involved नहीं है और वो पुरानी techniques की मदद से जो पुरानी equipment से उनकी मदद से किया जाता है But now large vessels are being used अभी बड़े बड़े जहात और modern technique भी यूज की जा रही है Swordfish, shrimp, lobsters and sardines are mainly caught इस तरह के fish जो है वो mainly वहां पर पकड़े जाते हैं देखे यह देखते हैं Give it a try The following images are related to agricultural activities Identify and write whether they are practiced in Brazil or India नीचे जो चित्र दिये गए है वो ब्राजिल में किया जाता है या इंडिया में किया जाता है यह पूछा गया है देखे यह जो है cocoa beans है chocolate तो यह cocoa के जो फार्म से वो mainly ब्राजिल में है तो यह ब्राजिल का चित्र है बाद में यह जो है tea plantations है tea plantations mainly south India और आसम नौर्थ इस्टन इंडिया में होता है तो यह इंडिया का है बाद में यह है जूम agriculture जूम agriculture यानि वनवासी लोग जो होते ट्राइबल पीपल वो जंगल में क्या करते है थोड़ी से जमीन मतलब उस पर जो पेड़ है वो जला देते है और वहाँ पर खेती करते है तो यह उससे बोलते है जूम agriculture यह इंडिया में है mainly बाद में यह पैड चली आगे बढ़ते हैं द फीश रिसोसेस अफ द आमेजन रिवर आर नॉट एक्स्ट्राइब मच और फीशिंग ओनली टेक्स प्लेस प्लेस ओन आ स्मॉल स्केल तो ब्राजिल में भी इतना बडी मात्रा में फीशिंग शूरू हुई नहीं है इनलाइंड में तो बहुत ही कि यह आपको बताने के लिए बोला है तो मैं आपको बताता हूँ कैसे बिखाना है तो देखे यह हमारा प्यारा भारत आपको क्या करना पड़ेगा हर एक क्रॉप के लिए कुछ सिंबोल्स देने पड़ेंगे ठीक है हर एक crop के लिए कुछ symbols देने पड़ेंगे, जैसे जो आर के लिए triangle, जो wheat है, उसके लिए square, फिर rice के लिए circle, ऐसे अलग-अलग symbols आप दे सकते हैं, और आपको यहाँ पर index लिखना पड़ेगा, और उसमें कौन सा symbol किस लिए है, वो लिखना पड़ेगा, जैसे triangle देकर, यहाँ जोवार एसा लिख सकते हैं उसके आगे, और जहाँ जहाँ जोवार प्रोड्यूस किया जाता है, जो मैं आगे बताने वाला हूँ, वहाँ वहाँ आप triangles निकालने पड़ेंगे आपको, छोटे-छोटे, तो मैं आपको बताता हूँ, कहाँ कहाँ पर जोवार मेनली प्रोड प्रदेश में, फिर नौर्धन करनाटक में, उत्तरी करनाटक में यहाँ पर फिर जो नौर्धन तेलंगणा है, यहाँ पर मेनली जोवार क्रॉप्स उगाये जाते हैं, ठीक है, अगर आपको समझ में ने आ रहा तो फिर से रिवाइंड करके वीडियो आप देख सकते हैं, उसके बाद भीट, भीट को आप जो मन चाहे वो सिम्बॉल दे सकते हैं, आपको पहले यहाँ पर इंडेक्स लिख लेनी है, बाद में यहाँ पर ड्रॉ करने सिम्बॉल, ताकि आपको भी याद रहा है, अगर आप मन से सिम्बॉल लिखने लगे और बाद में इंडेक्स ल जाता है बिहार साउथ बिहार में फिर जारखंड में ठीक है फिर नौर्धन मध्यप्रदेश में यहां पर ठीक है फिर उसके बाद नौर्धन महाराष्ट्र में ठीक है फिर यहां पर सेंट्रल तेलंगणा में और सेंट्रल करना टक्ट में ठीक है यह वीट प्रोडूस किया जाता है फिर देख़ते है राइस राइस जो आपको याद रखना बहुत आसान है पूरा इंडिया जो है वहाँ पर राइस प्रोड्यूस किया जाता है फिर जो त्र पर नॉर्थिस्ट इंडिया में भी बहुत और प्रदेश में भी rice produce किया जाता है northern बिहार में भी ठीक है और 36 गड़ में यहां पर और eastern मध्यप्रदेश और eastern महाराष्ट्रा यहां पर ठीक है फिर next जो crop लेते हैं हम cotton लेते हैं तो cotton महाराष्ट्रा में प्रोडूस किया जाता है central और eastern महाराष्ट्रा में वेस्टन मध्यप्रदेश में पश्चिम मध्यप्रदेश में इस्टन पूर्वी गुजरात में फिर थोड़ा बहुत पंजाब में थोड़ा हर्याना में थोड़ा उत्तरप्रदेश में थीक है यह उसके बाद Central करनाटक, यहां पर, ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा Eastern Tamil Nadu में, फिर है आंधरप्रदेश में, फिर हो गया ओधिशा में, ठीक है, थोड़ा बिहार में, थोड़ा जारखंड में, उत्तरप्रदेश में भी, ठीक है, Central मध्यप्रदेश में, ठीक है, यहां पर, फि केरर में बहुत प्रोड़ूस किया जाता है, मेंली, और नौर्थ इस्टन इंडिया में, जैसे आसाम वगरा, यहां पर, इस नौर्थ इस्टन स्टेट्स में, फिर है एपल्स, आपल्स जो है मेंली, यहां पर, जमो एंड कश्मीर, जो है, यहां पर, पश्चिमी यह आगे बढ़ते हैं, जो ग्राफिकल एक्स्टनेशन, अनलाइक ब्राजील, इंडिया अग्रिकल्चर कॉंट्रिब्यूट्स मोल ट्वर्ड जीडिपी और अंगेजेस लाज चंक ऑफ पॉपिलेशन, देखिया मतलब ब्राजील जैसा नहीं है हमारे देश में, इंडिया 30% of land in India is under cultivation, भारत के 60% भूमी जो है वो खेती के लिए यूज की जाते है, its enormous expanse of level plains, rich soils, high percentage of cultivable land, wide climatic variety, long growing season, etc. provide a strong base to agriculture, भारत में विशेशता यह है कि भारत में कुछ-कुछ रिजिजन तो ऐसे जहां पर साल में तीन बार खेती की जा सकती है, यहां की भूमी जो है बहुत उपजव है, यहां पर नदियां बहुत है, हमार यहां climate में भी variety है, जैसे north में थंड़ा मौसम है तो वहां पर apples आते है, south में गर्मी हो तो वहां पर tea plantations होते है, तो ऐसा अलग-अलग जगह पर अलग-अलग climate होना के कारण यहां पर सभी तरह की क्रॉप्स में आते है, इन Indian agriculture is mainly subsistence type, मतलब main business है लोगों का, India produces rice, wheat, maize, sorghum, and millets as major food crops, plantations of tea, coffee, rubber, and cash crops like sugarcane, cotton, jute, etc. are also produced, देखिये, भारत क्या produce करता है, mainly rice, चावल, wheat, gehu, maize, maka, sorghum, जवार, जो होता है, millets यहां अलग-अलग तरह के धान जो होते है, बाजरा वगरा उस तरह के, फिर उसके बाद tea, coffee, rubber, और cash crops, sugarcane, cotton, jute भी प्रोडूस किया जाता है, India is also a major producer of variety of fruits and vegetables, जैसे oranges प्रोडूस होते है हमारे और तर्बूस प्रोडूस होते है, फिर apples प्रोडूस होते है, ठीक है, अब देखते है, fishing in India, fishing plays an important role in the economy of India, भारत की economy में, fishing का भी बहुत महत्वपूर्ण रोल है, क्योंकि, देखे, हमारे यहां भी primitive technique से fishing की जाते हैं, लेकिन बाद में, जैसे green revolution किया गया, खेती से related, जैसे ही blue revolution किया गया, blue revolution याने, जो है, fishing से related है, fishing develop करने के लिए किया गया, उसे बोलते है, blue revolution, जो white revolution है, वो milk production बढ़ाने के लिए किया गया, ठीक है, तो यह याद रखिया, India is one of the largest producers of fish, बारत में बहुत ज़्यादा प्रोडूरिस किया जाता है, बोथ मारे यां इनलेंड, देखे हमारे यहां समुदर किनारा भी बहुत है और नदियां भी बहुत है, तो इनलेंड यां नदियों में जो किया जाता है वो, और मारे यां समुद्रों में जो किया जा होता है, food supply को support होता है, पूरा खेती पर dependency नहीं रहती, थोड़ा support भी होता है, फिर employment भी जनरेट होता है, लोगों को रोजगार मिलता है, फिर nutritional level भी बढ़ता है, fish काफी nutritional होता है, फिर foreign exchange जो है हमें मिलता है, विदेशी currency मुद्रा मिलती है, export के बाद, fish forms an important part of the diet of many people living in the coastal areas of Kerala, West Bengal, Orissa, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Gova and Maharashtra, तो इन states के, जो coastal region से वहाँ पर रहने वाले जो लोग है, समुदर किनारे के पास, वहाँ पर जो है, fish बहुत खाते है लोग, इंडिया has about 7500 km of coastland है, हमारा एरिया जो है, ब्राजिल से कम है, काफी, वन थर्ड है, ब्राजिल हमसे तीन गु Marin fishing accounting for about 40% of the total annual production of fish, and being confined to coastal waters in the west from Kutch, Malbar coast to Coromandel coast in the east, major fishes are sardines, mackerel, Bombay duck and prawns, जो है, coastal waters में marine fishery की जाती है, और 40% fishing जो है, marine है हमारे समुद्र में, तो Malbar coast, देखिए, कौन से कौन से coast बताए गए है, कच, कच यानि गुजरात का region, ठीक है, कच यानि गुजरात का region, फिर है Malbar coast, देखिए, ये वाला कच region है, Malbar coast यानि ये वाला, करनाटक और केरर का, जो coastal region है उसे बोलते है, फिर कौन सा है, कोरो मंडल कोस्ट यानि इस्टन कोस्टल रीजन जो है हमारा वो, उसे बोलते है कोरो मंडल कोस्ट, ये वाला, मेंली, ठीक है, तो वहाँ पर बहुत fishing की जाती है, और कौन से तरह के fishes, सारडाइस, माकरेल, बॉंबय डग प्रॉंस, ठीक है, ओन दे इस्टन कोस्ट, इंपोर्टन फीश आर होस माकरेल, क्लिवपोईट्स, एंड सिल्वर बेली, ये जो है इस्टन कोस्ट में प्रोड्यूस होते है, ठीक है, फ्रेश वोर्टर फिशिंग इस कैरीड ओन इन रिवर्स, कैनल, इरिगे देह जाता है, जो सथे आफड अंडिए जिल्वर बेलीड काप्श, जिसे मराठी में चौपड खेता है, एट्सेट्रा अर मेजर फ्रेश वाटर वराइटी जोुझेल है, बाइगे शोड़ी, ड़लेइग form ये देहरें, इन लैंड है यानि फ्रेश वोटर की है, ठीक है, तो यह आपको करना है, find out, obtain information regarding Paisy culture, Paisy culture यानि फिशिंग को बोलते है Paisy culture, Paisis यानि आपने अनिमल क्लासिविकेशन में पढ़ा होगा, Paisis यानि फिश क्लास को बोलते है, Paisy culture यानि फिश का प्रोडक्शन, in India with the help of internet and reference books and write a note, यह तो यह आपको करना है, mining in India, आभी mining के बार में पढ़ते हैं, the Chota Nagpur plateau in India is a big storehouse of different minerals, Chota Nagpur region याने जो है, यह region, यह region, यह region, तो वहाँ पर कई सारे minerals है, तो mining is the main occupation of the people there, वहाँ पर mining काफी किया जाता है, उसके करन, coal is mined in Korba, in Chattisgarh and in Eastern Maharashtra, तो coal जो है, वो Chattisgarh में और पूरवी महाराष्टरा में, जो है, काफी mining की जाती है, उसकी, ठीक है, फिर, mineral oil wells are found in Digboy in Assam, Mumbai High in Arabian Sea near Maharashtra, देखिए, यहाँ पर आसा में, जो है, mineral oils, और natural gas के, जो है, खाने पाई गई है, और यहाँ पर, Bombay High, यहाँ पर है, समुद्र में, Mumbai के, पास है, वो समुद्र में, वहाँ पर, natural gas के, जो है, storehouses पाए गए है, उसके बाद, और natural oil के भी, Kalol and Koily in Gujarat, reserves of mineral oil and natural gas have been discovered at the mouth of river Godauri, यहाँ पर भी पाए गए है, Stones like marble are found in Rajasthan and Kadappa in Andhra Pradesh, Kadappa नाम का एक गाउं है, वहाँ पर, Kadappa नाम का एक stone होता है, black color का, वो वहाँ से पाए जाता है, और Rajasthan से marbles पाए जाते हैं, marble stone, Industries in Brazil, major industries include iron and steel production, automobile assembly, petroleum processing, chemicals production and cement making, technologically based industries have been the most dynamic in recent years but have not outpaced traditional industries, ब्राजिल में कौन से main industries है, iron and steel production काफी किया जाता है, फिर उसके बाद automobile assembling, यानि जो गाडिया है वह भी assemble किया जाती है, यानि parts उसके जो होते हैं वह बाहर देशों में बनाए जाता है, और यहाँ पर ब्राजिल में सिर्फ उनका assembling, यानि जॉइनिंग किया जाता है, फिर technology based industries भी काफी develop हो रही है आजकल मतलब इन सालों में जो है traditional industries भी चल रही है, similarly food processing like sugar industries, cotton textiles, silk and woolen industries have developed well, तो देखिये यह भी industries काफी develop हो चुकिया, food processing जैसे jams बनाना, sauce बनाना, ketchups बनाना, फिर उसके बाद sugar industries, फिर cotton textiles, फिर silk बनने वाली woolen industries यह भी अच्छी develop हो चुकिया, most of the large industries are concentrated in the south and southeast यह आपको याद रखना है, जो भी industries है, जो भी human settlements है, जो भी population है, वो south और south eastern region में ब्राजिल के जादा है, the northeast is traditionally the poorest part of Brazil, but it is beginning to attract new investment, northern region में काफी गरीबी है, क्योंकि जाहरे वहां पर rain shadow region है, तो इसके करण वहां पर बारिश कम होती है, तो इसके करण वहां पर गरीबी है, ठीक है, अभी देखते हैं, industries in India, look at figure 8.4, observe the logos given, देखें, यह अलग-अलग logos दिये गए है, यह है ONGC का logo, ONGC, ONGC का long form है, oil and natural gas, oil and natural gas corporation, ठीक है, फिर है, यह है, RINL, राष्ट्रिय इसपाद निगम लिमिटेड, यानि यह steel industry का है, जो YZ यानि विशाखापटनम आंदरप्रदेश में है, वहां पर यह कार खाना है, फिर RA, यह milk production का है, मुंबई में best, यह है चितर एंजन लोकोमोटिवर्स, यह वेस्बेंगॉल में है, चितर एंजन दास, जो करांती कारी थे, हमारे स्वातंतर संगराम उनके नाम से रखा गया है, चितर एंजन लोकोमोटिवर्स, यह railway की engines बनाती है, यह कार खाना, फिर यह है, the Maharashtra Agro Industry Development Corporation Limited, यह जो है महाराष्ट्रा में जो agro, मतलब खेती में जो प्रोड़क्स पाय जाते है, उस पर जो प्रोड़क्स होते है, वो बनाए जाते है, फिर य ग्रामोद्योग आयोग, इसका इंगलिश में होता है, खादी and Village Industries Commission, ठीक है, खादी and Village Industries Commission, ठीक है, यह जो है ग्रामोद्योग, यानि गाओं के लोग जो होते हैं, जैसे खादी का कपड़े बनाते हैं, या फिर जो चोटे बहुत देसी घी वगरा बनाते हैं, तो उनके जो इसका लॉंग फ़र्म है, राष्ट्रिय केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स, यह केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स पनान देवाल है, कारखाने के यह है, लोगो, identify the industries with which they are associated, तो यह पूछा है, यह कौन से industries से related है, तो देखते चलिए, तो देखिए, यह तो ONGC, यानि Oil and Natural Gas, यानि Oil और Natural Gas निकालने वाला है, ठीक है, यह जो है Steel Production का है, इस पात यानि Steel, ठीक है, Steel Production वागरा, उसके बाद यह RA जो है, वो Milk Production वाला है, यह जो है चितर अंजन लोकोमोटिव वार्क्स, यह जो है वो Railway Engines बनाने वाला कारखाना है, फिर यह जो है Agro Industries, यानि जो खेती से related industries होती है, उससे related है, फिर यह सिल्क से related, शिल्क के Clothes वागरा बनाने के लिए, यह है खादी टेक्स्टाइल, यानि खादी कबडा, फिर उनके और जो उद्योग होते है, वो उससे related है, यह chemical fertilizers वागरा बनाने वाला है, ठीक है, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं, फिर इसमें सिल्क थ्रेड होते हैं, यहाँ पर जो है, जो है, जो है, इसमें तो नाच्रल गैस ह इसमें अग्रिकल्चर गूर्स होते हैं, जैसे क्या कहते हैं, उससे शुगर केन वगएरा, ठीक है, तो इस तरह के प्रोड़क्स, रॉह मंटेरियर्स यूज़ की जाते हैं, क्लासिफाय देम एकॉर्डिंगली, यानि प्राइमरी कौन सा, सेकेंडरी कौन सा, टर्शरी कौ एकॉर्स भड़क्स आप्लिकल्चर डूर्स रिर्समा एकॉर्स वाला है, सेंडरी के भी खाड़ ग्राम ओद्यों की प्राइमरी की अग्यमरी है, यानि यह बहुद भाला यह होहादा जाता जबंदकेमों, से मेष्थ कव्ड़क्स उक्रा माइन, इस से क्लुड़क्स भड फिर यह हो गया, यह भी secondary है, manufacturing of engines, railway engines, यह भी है, chemical fertilizers बनने वाला secondary है, और यह भी, जो Maharashtra Agricultural Activities Development Corporation Limited, जो है, यह भी secondary है, ठीक है? next, from which part of India do they get these raw materials, discuss and write? तो देखे, उन्हें अलग-अलग हिस्सों से भारत के raw materials मिलते हैं, जैसे आरे कंपणी जो है, उनको raw materials, जो है, मुंबई के आसपास, जो छोटे-छोटे गाव हैं, वहां से मिलता है, दूद, raw material है, ठीक है? जो चितरंदन लोकोमोटिव है, वो raw material कहां स से लेता है, West Bengal और जारखंट से लेता है, तो ऐसा है, यह जो Central Silk Board है, कहां से, करनाटक में वगर काफी है उनका, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, the distribution of industries in India is highly uneven, भारत में industries का distribution काफी uneven है, कहीं पर बहुत industries है, कहीं पर बहुत कम है, this is so partly on account of uneven distribution of the necessary raw materials and power resources and partly due to the concentration of enterprises, financial resources and other necessary conditions in large towns, देखे, इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है, इसका कारण यह है कि, देखे, पॉपिलेशन भी हमारे अनिवन ली डिस्रिबूटेड है, पावर रिसोर्स, इलेक्रिसिटी भी सभी जगह पर इतनी, मतलब, बहुत जादा मातरा में अवलेबल नहीं है, राव मटेरियल्स कुछ जगह पर जो अवलेबल रहते हैं, वहाँ पर वो इंडस्री होती है, फिर कुछ रिजन में ज्यादा इंडस्रिबूटेशन हुआ है, पैसे की उपलब्दी वहाँ पर ज्यादा है, ठीक है, उसके कारण, ठीक है, मेटलिक मिनरल्स होते हैं, इसके कारण यहाँ पर मेटल के माइन्स काफी जादा मातरा में अवलेबल है, इस एरिया देख और फॉर, पर्टिकुलर्लरुर्रली नौर्फिशन पर पर ज़ो पर पर प्निनिसुला, पर वेरी हाँ कांसेशन हैं, बशल्क बचलिक्व इंडस् तो पैनिन्सुला है इसका नॉर्थ इसक्तन पार्ट यानिए पर बहुत ज्यख़दा मेर्द इंDсार्टृ सूंसेंटरिट रहे है की यहाँ ताया यहाद रहिए नॉर्थ इससेंगे पार्ट और चलिए。 अवलिविलिटी अफ व राज added to the advantages, यहां पर पावर प्रोजेक्ट भी काफी है, इलेक्रिक्रिक्रिक्ट भी काफी अवेलेबल है, तो उसके कारण वहां पर यह सारी इंडस्ट्री इंडस्ट्री इवलप हुए है, राजस्थान में कॉपर है, माइन्स, लेड माइन्स है और जिंक भी है, करनाटक है स्टी इन्डरा माधेरियल प्रोड़ूसिंग एडिया यह है, कॉटन, जूट, शूगर, जूट जूट है वह वह बेस बेक्वाज में काफी प्रोडूसिंग गया जाता है, उनकी इन्डस्टी इन्डस्टी इंडस्ट्री इन्कूड़ पेपर, प्ल्लायवुड, मैच्चेश, र अपने करें का श्राक फर्ड difद Front cada फियर ho later лиा संट्राव में energy इंडिस्ट्री हिन्फ ताहरा होता है संट्रल इंडियंओंन्ट में Вगारा जादा है लैक एनी एक स्टीकी सबस्टंस होता है जो मतलब उसके बैंगल्स वगएरा भी बनाए जाते है बैंगल्स वगएरा और जो स्टैम्प जो गवर्नमेंट पेपर्स होते हैं या फिर जो अगर कोई ओफीस या कोई घर उसको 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 चापा मारके जब सील करते तब वहां लगाकर उसके ओपर यह लाक का स्टैंप लगाते मतलब वह ब्लाइक पीगलाकर उसके ओपर स्टैंप लगाते है तो वह थाया लाक मनटते ल मारा थीत The coastal belt of Kerala has a heavy concentration of koi, koepra and fish canning industries. कोई कोप्रा यानि नारियल से जो रस्यां बनाइचाती है उन्हें बोलते koi और और फिश कैनिंग इंडस्री इस मतलब फिश को कान करना फिश को पैकर के वो बेचना एक्सपॉ्ट करना कोयाली दिखबोई और नूनमाटी अब बोगायगॉन रिवाज रिफिनरी रिवाज रिस इतने अजो तो पेट्रॉलियुम प्रोडूसिंग एर्यास and Mathura and Barwoni refineries in the interior away from the coast and oil producing area ये जो है ये refineries यानी crude oil को जो है जो पेटरोल अगरा pure form of oil होते है उन में convert करने वाला उन में बोलते है refineries तो ये इन गाओं में situated है ठीक है और Mathura और Barwoni में भी situated है interior में आवे फोम the coast the distribution of cement industry is also highly conditioned by the availability of the raw materials, so cement producing industries भी काफी है हमारे देश में, I think second rank है हमारा cement production में पूरी दुनिया में, Gujarat, Rajasthan and Tamil Nadu produce the bulk of salt in the country, देखे गुजराद, Rajasthan, Tamil Nadu में काफी salt प्रोडुस किया जाता है, mechanical engineering, electricals, automobile, fertilizer and numerous consumer industries which show little bias for raw material have come up with all over the country with heavier concentration near the big cities तो यह जो इंडस्रीज है, जैसे mechanical engineering से, जैसे automobiles बनाने वाली कंपनियां, फिर electrical equipment बनाने वाली कंपनियां हैं, fertilizers बनाने वाली हैं, फिर अलग अलग वस्तुएं बनाने वाली, जैसे mobile बनाने वाली factories वगरा, यह उनके लिए raw materials इतने माइने नहीं रखते हैं, और वो कहीं पर भी लगाये जा सकते हैं, तो वो पूरे देश बर में फैली हुए हैं, और ज्यादा से ज्यादा वो बड़े share हों के पास फैली हुए है, let us recall, trade, read the adjoining table and answer the following questions, देखें, what is balance of trade, balance of trade यानि क्या, तो देखें, balance of trade किसे बोलते हैं, तो import value and export value के difference को, यानि import कितने रुपीज का आप कर रहे हैं, या जो भी देश की उस देश की currency हैं, वो, import की value minus export की value, उसे बोलते है, balance of trade, tell the types of balance of trades, balance of trades को किस किस तरह के होते हैं, तो तीन तरह के होते हैं, एक तो होता है, balanced balance of trade, और दूसरा होता है, unbalanced balance of trade, unbalanced में दो type होते हैं, एक surplus balance of trade, और दूसरा deficit trade, ठीक है, in which country export exceeds imports in all the years, किन देश में export जो है, जादा है imports के मुकाबले में, देखिए हम देखते हैं, यहाँ पर इंडिया का export और import दिखाए गए है, यहाँ पर वर्ष है, यहाँ पर ब्राजिल के export और import दिखाए गए है, तो देखिए, यहाँ पर इंडिया का export है, नियरली 1,78,000 US dollars, यह million में होगा, फिर यहाँ पर 28, 283,000 है, तो जो है import जादा है, यहाँ पर देखते है, ब्राजिल में 1,52,994.7 है, और यह 1,27,647, यहाँ देखिए, अगर आप देखते जाओगे, तो ब्राजिल का हर वर्ष, सभी वर्षों में export जादा है, गंपर्ड़ टू import, तो इन विच कंट्री export exceeds import in all the years, तो ब्राजिल अंसर है, ब्राजिल's balance of trade belongs to which type, देखिए, जब export जादा होता है, तो जाहिर है, जब export जादा होगा, तो हमारी कमा ही जादा होगी, जब हम बेचेंगे जादा सामान, तब हमारी कमा ही जादा होगी, जब खरीदेंगे, तब हमारी, हमारा लॉस जादा होगा, तो देखिए, यहां पर export जादा कर रहा है, तो उनका जो trade है, उसे बोलते है, फेवरेबल ट्रेड, फेवरेबल ट्रेड बोलते ऐंडिया का सभी साल में इंपोर्ट था हैं हमारा ख्रेदी हम जादा कर रहे हैं और बेच हम कम रहे हैं तो हमारा जो है लौस में है याने हमारा जो है वो उसे बोलते है deficit trade या फिर unfavorable trade ठीक है deficit trade या unfavorable trade यहाँ पर use your brain power बोला है if Rajasthan does not have a coastal area then how does it produce salt यहाँ पर यह पुछा गया है देखिए यहाँ पर तो समुदर किनारा नहीं है राजस्थान में तो फिर भी salt सबसे जादा कैसे produce करता है राजस्थान तो यहाँ पर एक salty lake है salt water lake उसका नाम है सांभर lake सांभर lake जो है वो salt water lake है यानि खारे पानी का लेक है तो वहाँ से salt काफी obtained किया जाता है काफी produce किया जाता है तो यह रिजन है although there is no sea coast but there is a salt water lake जिसका नाम है सांभर lake तो उसके करण महाँ पर salt produced किया जाता है चलिए आके बढ़ते है जोग्राफिकल एक्स्पोर्शन ब्राजील मेंली एक्स्पोर्ट्स आयन और कॉफी, कोको, क पाउडर, कॉटन, शुगर, टोबैको, औरेंजेस, और बनाना, वाइल इट इंपोर्ट्स, पंशिनरी, केमिकल प्रोड़क्ट्स, फर्टिलाइजर, भीट, हेवी वेहिकल्स, मिनरल ओइल्स और लुब्रिकंट्स तो ब्राजील क्या-क्या एक्सपोर्ट करता है मेंली आय और क्या गरता है, मौडर्न मशिनरी, मशिन, केमिकल प्रोड़क्स, फर्टिलाइजर, यहूं, हेवी वेहिकल्स, बड़े-बड़े जो वेहिकल्स होते है, मिनरल ओईल, यानि जो नैचरल ओईल, वो, कच्चा तेल, लुब्रिकंट्स, यानि जो फ्रिक्शन कम करने वाले, जर्मनी, USA, Canada, Italy, Argentina, Saudi Arabia, अनि ब्राजिल के, वो है, जर्मनी, America, Canada, Italy, Argentina, Saudi Arabia, और इंडिया, ट्रेड मेखस अप्टो 25% जीड़ेपी, उनका जो GDP है ग्रोस भर्चट्रोमेस्टिक प्रड़क्ट, उसमने से 25-25 प्रतिशत जो है ट्रेड पर डेपेंडनेंट है, C figure 8.5 below and compare it with India, यहां पर जो figure दी गए है 8.5, contribution of trade in GDP, यह जो है blue color की line ब्राजिल का trade है और उसका percentage in Brazilian GDP और red color, pink color की जो line है वो है Indian trade और उसका percentage in GDP, तो देखिए यह years दिया गया है और यह percentage दिया गया है, तो देखिए red color की line यानि इंडिया वाले line जो है, काफी उंची है, यानि इंडिया में trade का percentage, जो है GDP में contribution बहुत अधिक है compared to Brazil, लेकिन 1985 या उससे पहले जो था, 1990 से पहले, ब्राजिल का जाधा था trade में contribution GDP का, ठीक है, बाद में इंडिया का बढ़ गया, ब्राजिल का धीरे धीरे बढ़ आ है, लेकिन इंडिया का काफी spikes वाला Geographical explanation, इंडिया mainly exports tea, mangoes, coffee, spices, leather and leather goods, iron ore, cotton and silk textiles, while it mainly imports petroleum machines, pearls and precious stones, gold and silver papers, medicines etc. भारत क्या-क्या एक्सपोर्ट करता है mainly, चाय, आम, भारत का आम तो दुनिया भर में फेमस है, अलफोंसो मैंगो, फिर coffee जो है वो भी एक्सपोर्ट करता है, spices, दुनिया में सबसे ज़्यादा spices, मसाले जो है वो भारत में प्रोडूस किये जाता है, प्राचीन काल से भारत में मसालों के व्यापारी और मसालों का व्यापार होते आ रहा है, 5000 वन्षों से, leather, चमडा और leather की वस्तों जैसे चपल्स होते हैं, shoes होते हैं, purses होते हैं, pockets होते हैं, iron ore, कच्छा लोह, फिर cotton and silk टेक्स्टायल्स कॉटन और सिलक के कपड़े और इंपॉर्ट क्या करता है Yo प्रूड ओयल पेट्रोलियम तो यह काफी कम है पेट्रोलियम तो हम इंपोर्ट करते है तो इस पर हमारी डिपेंड़न्सी कम करने के लिए हमारे मोधी सरकार ने अभी प्लान बनाया कि 2030 तक पूरी इलेक्रिक्टिकेशन करना है पूरे रेलवेच का और हमारे देश में 2030 तक पूरा इलेक्ट्रिकल वहिकर्स चलाने है ऐसा डिसाड किया गया है ताकि पेट्रोलियम पर होने वाला खर्चा हमारा 52 परसेंट पैसा जो है वो नियरली पेट्रोलियम इंपोर्ट करने में खर्च होता है बाद में मशीन इंपोर्ट करते हैं हम पर्ल्स इंपोर्ट करते ह सोना और चांदी तो वो भी हम इंपोर्ट करते हैं और पेपर भी इंपोर्ट करते हैं हम बहुत से मेडिसिन्स एक्सपोर्ट भी करते हैं और बहुत से मेडिसिन्स इंपोर्ट भी करते हैं इंडिया's major trading partners are the UK, the USA, Germany, Japan, China, Russia, etc. भारत के जो बड़े-बड़े trading partners हैं वो कौन से हैं? UK, United Kingdom, USA, United States of America, Germany, Japan, China, Russia, etc. तो चलिए आगे बढ़ते हैं इंडिया-ब्राजिल-टाइज ब्राजिल और भारत के जो बंध हैं वो कैसे हैं? answer the following, what does BRICS stand for? तो यह जो है देखिए, BRICS stands for, BRICS यानि B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. तो यह जो है पांच देशों के नामों के initial से यह बना है, तो यह देखिए, इसके नाम में भी हर एक लेटर में उस देश का flag दिखाया गया है, यह ब्राजिल का flag है, यह रशिया का flag है, यह हमारे भारत का flag है, यह चाइना का flag है, यह South Africa का flag है. When was it established? इसकी स्थापना कब हुई? BRICS organization की. तो इसकी स्थापना जो हुई थी, June 2006 में हुई थी. Next, what are the objectives of this block? इस organization का उद्देश क्या है? देखिए, आपस में यह जो पांच देश है, यह उबरती economies है, दुनिया में. तो इनका आपस में सहयोग बढ़ाना, उनका assistance बढ़ाना, और उनके आपस में व्यापार बढ़ाना, यह भी इनका उद्देश है. Next है, the countries of which continent are not a member of this block. देखिए, कौनसे कौनसे continent के countries इस block में नहीं है. तो देखते हैं, ब्राजील साउथ अमेरिका कॉंटिनेंट से है, रश्या जो है वो एश्या से है, इंडिया जो है वो एश्या से है, चायना जो है वो भी एश्या से है, और साउथ आफ्रिका जो है वो आफ्रिका से है. देखे रशिया का जो है वो कहते है यूरेशिया में है यानि यूरोप में भी है और एशिया में भी है तो इसे यूरोप भी कह सकते है और एशिया भी कह सकते है तो कौन से कौन से कॉंटिनेंट के नहीं है मेंली तो अमेरिकन कॉंटिनेंट के कोई नॉर्थ अमेरिका के कोई 1993 अरी ऐन्टार्टिक आभिनेंटकर निच्छास्ताम कोईरिका तो यह थैंसाउध अपरिक अन्टेनट्नेर्टीक यह सल्गाउ फाररिका, फ्क६्रीक्स यह सही प्राशे हृष्ण uży कि dessas विक्स करीकों की आफिका, तोThe बे टीम्दte यह तोबर एंडिक से एंडिया is there have been agreements for bilateral investments between India and Brazil BRICS organizations थापना करने के बाद Brazil और इंडिया के बीच में कई सारे व्यापारी समझोते हुए है ठीक है और व्यापार बढ़ता चला जा रहा है फिए अगर 8.6 शोज दे ट्रेड बिविन इंडिया और ब्राजिल study the graphs and answer the following questions यह जो गर आप दिया है उसे देखकर questions के answers देने है in which year the value of exports to Brazil exceeded the imports from Brazil कौन से साल में exports बढ़े थे ब्राजिल के compared to imports तो हम देखते है चलिए देखिए यह red color की line जो है import from Brazil भारत ने ब्राजिल से कितना import किया है याने कितना खरेदी की है और blue line जो है वो है export to Brazil तो export कौन से कौन से सालों में जादा है यह पूछा गया है compared to imports तो देखिए यहां पर 2008 में export जादा है ठीके लेकिन 2009 में कम हो गया export 2010 में जादा है 2011 में जादा है बाद में 2012 में कम हो गया फिर 2013 में बढ़ गया 2014 में बढ़ गया 2015 में जादा है याने 2008, 2010, 2011, 2013, 2014 and 2015 इन इस में export जादा था compared to import next question है in which year the trade with Brazil was most favorable of all तो कौन से साल में भारत के लिए trade जो है वो favorable था याने export हमारा ब्राजील को जादा था compared to import तो देखिए यहां पर सबसे जादा difference है ठीक है यहां पर सबसे जादा है difference तो इसके कराणि यह जो है यह unfavorable trade हो गया और 2013 में जो है देखिए यह जो है सबसे जादा difference तो यह वाला जो है सबसे जादा 2013 में favorable था बाद में comment upon the balance of trade in the year 2013 देखिए 2013 में जो है इंडिया से बाजिल का trade जो था वह सबसे जादा था और इंडिया के लिए वह surplus था याने भारत के लिए वह जो था फायदेमन था trade from which year the value of exports to Brazil have exceeded the value of imports from Brazil कौन से साल में exports बड़े है Brazil को compared to अमने उनसे खर दी के तो यह 2013 write a note on trade between Brazil and India तो क्या बोल सकते है Brazil और इंडिया के बीच में जो ट्रेड है वो देखिए यह जो गाफ हमेशा उपर नीचे रहा है यानि 2014 में जो है export और import जो है दोनों काफी कम हुए है आगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं लिए इंडियरेग भारत की आईćी में तो बहारत नंबर वन है फार्मासिटिकर जांड भी भारत ने जाते हैं जैनी मेडिस भी आपड़ू किये जाते हैं फिर अनेजी शैंटर में भी काफ़ आगया है भारत आगे। आगरत की खेती से रिलेटेड माइनिंग और अगया ह तो फोपर इंजिन जाते है और अटे इंडस्री जैसे हमारे कुछ कमपनि से हीरो कमपनी है वगरा ताटा कमपनी है तो वो वह भी वहां पर है Brazil's footprint in India is smaller but important. Compared to India, India की वहां पर जितनी companies है उसके मुकाबले में Brazil की यहां पर India में काफी कम companies है तो ब्राजिल की भी कुछ कमपनीज हैं, इन फिल्ड में, भारत में जैसे के मैंने बताया, पिछले 150 वर्षों से ब्राजिल सबसे ज़्यादा प्रोडूसर रहा है कॉफी का, इसके कारण उसे कॉफी पॉट ऑफ इंडिया कहा जाता है, कॉफी पॉट ऑफ द वर्ल्ड, द प्लांट बिलॉंग्स तो ओरिजनली एथियोपिया, कॉफी की जो स्पेसिज है, उसकी होम कंट्री है, एथियोपिया, आफ्रिका में, इड वस फर्स ब्राजिल ब्र कॉफी फार्म्स अर कॉल्ड फैजन्डाज, जो कॉफी फार्म्स होते हैं, ब्राजिल में, उन्हें कहा जाता है, फैजन्डाज, डूई नो, टैक्से अर इंपोर्टन पार्ट ऑफ द एकोनॉमी एंड ट्रेड अफ एनी कंट्री, देखें, किसी भी देश में कर, जिसे बो बहुत बड़ा रिवोल्यूशन है भारत में, जो करंट मोधी सरकार ने लाया है, वो बहुत बड़ा टैक्सेशन रिफॉर्म है, यानि टैक्स में सुधारना है, गुड्स अन सर्विस टैक्स, विच एम्स टुवर्स वन टैक्स अल ओवर दे कंट्री ओन वेरियस कमोडिट ट्रेडिंग करना, इसलिए सिर्फ एक तरह का टैक्स रखा गया है, ब्राजिल 2 है अदॉप्टेट सिस्टीम फ्रॉम 1984, ब्राजिल में तो 1984 से है, लाइक इंडिया इन ब्राजिल 2, GST है वेरियस लाप्स, जैसे इंडिया में है उसी तरह ब्राजिल में भी GST, गुड्स अ थोड़े कम महत्वक के वस्तों तों को थोड़ा ज्यादा़ टाक्स होता है, जै से 15% बाद में लखजरी गूर्ज जो होते हैं, उन्हें ज्यादा़ टाक्स होता है, जै से 58% वकरा, तो यह स्लैप्स कहते है, अलग-अलग लेवल ज्याँ है, summary, तो ब्राजिल में भी अ जन्ने मात दोस्तों आपका दिन शुप जाए